दिल्ली एयरपोर्ट पर तेरह लोग पकड़े गए हैं। वह तेरह लोग विदेशों में जा रहे थे, उनके पास वीज़ा और टिकट और पासपोर्ट भी था। वह लोग दुबई, मलेशिया और कतर जाने वाले थे। उन लोगों के पास सभी डॉक्यूमेंट होने के बावजूद भी वह पकड़े गए हैं, क्योंकि उनका वीज़ा तो जो था वह वीज़ा फर्जी है। वीज़ा फर्जी एजेंट ने उन्हें दिया है, वह अपने मर्जी से बनवा कर नहीं जा रहे हैं। इसमें ज़्यादातर लोग उत्तर प्रदेश, बिहार और राजस्थान के दो शख्स हैं। यह तेरह लोग अपने पासपोर्ट और टिकट लेकर के और वीज़ा लेकर के दुबई, कतर और मलेशिया के लिए जा रहे थे। वह सभी लोग एक ही एजेंट के ज़रिए अपना पासपोर्ट मंगवाए थे और एक ही एजेंट ने इनके साथ धोखाधड़ी करा। इन सभी ने पूछताछ में बताया कि एजेंट ने उनसे नब्बे हज़ार से लेकर के एक लाख रुपए तक लिया है और उन लोगों को फर्जी टिकट और फर्जी पासपोर्ट भी पकड़ा दिया है। कुछ लोगों ने बताया कि एजेंट ने उन्हें ऑनलाइन वीज़ा चेक करके भी दिखाया कि उनका वीज़ा असली है, लेकिन उन लोगों को यह पता नहीं था कि किस तरीके से जांच होता है और इसी चक्कर में वह लोग पकड़े गए। जब एयरपोर्ट पर पहुंचे और फ्लाइट की जो समय हुआ तो एयरपोर्ट से एंट्री किए। एंट्री करके जैसे ही एयरलाइन काउंटर पर गए बोर्डिंग कराने के लिए, वहां पर उनका डॉक्यूमेंट चेक किया गया, जहां पर पता चला कि उनका वीजा फर्जी है। एयरलाइन के स्टाफ ने उन सभी को पुलिस के हवाले कर दिया। एयरपोर्ट पुलिस ने उनसे पूछताछ की। आज एयरपोर्ट पुलिस को बताया उन लोगों ने कि पहले तो उन्हें इंटरव्यू कराया गया, फिर उनसे पैसे लिया गया, जिसके बाद उनका मेडिकल कराया गया और फिर उनको फर्जी टिकट दिया गया। टिकट ही नहीं, उनका वीजा भी फर्जी है, जिसके बाद उन लोगों को वहां से पुलिस वालों ने उन्हें वापस लौटा दिया, छोड़ दिया। बाद में उन लोगों ने उस एजेंट के खिलाफ में एफआईआर दर्ज कराए हैं और उनका जो ऑफिस है वह भरतनगर में है। उनके मुताबिक वह एजेंट अपना ऑफिस खोल रखा था और वहीं से वह फर्जीवाड़ा किया है। उसके ऑफिस में जब गए तो वहां पर ताला लगा हुआ है और उसका कोई भी सुराग नहीं है, न उनका कॉल लग रहा है। इसीलिए अगर आपको विदेशों में जाना है तो किसी रजिस्टर्ड ऑफिस जाएं।